हेलो फ्रेंज वेलकम तो माइ यूटूब चैनल और आज हम लोग डिसकस करेंगे बहुत ही इंपॉर्डेल्ट टॉपिक और जिसको हम बोलते है आईडियल्स और यह सेलेबस मेरे क्याल से है मास्टर डिग्री रिंग्स तक जो है सेलेबस जो है आपका बैचलर डिग्री कोर्सेज में होता है कुछ इनवर्सेटी में यह आईडियल्स भी आता है आपका बैचलर डिग्री में बट डिफिनिशन डिटेल्स तो नहीं है अब हम लोग यह जो टॉफिक बोलें यह यूसफुल और बहुत ही इंपोर्डेंट है और इसके आगे अब जो भी टॉफिक हम डिस्कस करेंगे अब नेट के लिए उतना ही इंपोर्डेंट होते जाते हैं सो एक सिंपल सा कॉंसिप्ट की बात करते है आइडियल्स क्या होते है यह आइडियल्स क्या होते है तो सिंपल सी बात करते है आइडियल्स क्या होते है फ्रेंट्स किसी रिंग की आइडियल्स की बात करते है so ideal होता है क्या कोई ring दिया है उसका एक subset जो मैं लेता हूँ उसी को मैं ideal define करता हूँ समझिएगा द्यान से so यहाँ पे अगर एक मैं ring लेता हूँ R द्यान दिजिएगा ठीक है न और I को मैं अगर इसका subset लेता हूँ रिंग का न तो उस case में क्या होगा मैं ideal की बात कर सकता हूँ इस I को यह R का ideal है या नहीं है so ideal कुछ नहीं होते friends एक ring का subset होता है जो कि certain condition क्या करता है satisfy करता है वो conditions क्या है so अब आते हैं conditions discuss करने से पहले मैं आपको पहले बता दूँ कि यहां पे भी define करते है left ideal, right ideal और two-sided ideal जैसे कि हमने zero divisors में किया था left zero divisor, right zero divisor और उस तरीके से क्या simply zero divisors तो वहां पे भी हमने देखा था कि अगर ring commutative हो जाता है तो left-right बात ही नहीं करते हो वो coincide कर जाते उसी तरीके से यहां पे भी अगर rings होता है commutative हो जाए that means क्या multiplication जो है वो क्या हो जाए commutative हो जाए तो उस case में क्या होता है यह left ideal, right ideal यह क्या करते है coincide कर जाते हैं और two-sided ideal बन जाते हैं तो left-right यह two-sided सब एक concept बन जाते हैं तो फिर से में यहीं से बोलूँगा हो सकता है कि अगर आप कोई book पढ़ रहे हैं जहां पर ideal डिफाइन करने जैसे ही करता है ring को बोल देता है क्या two-sided sorry ring को क्या बोल देता है commutative तो उस case में क्या होगा left-right नहीं define करेगा सीधे यह two-sided ideal वाला concept जो डिफाइन करेगा तो मैं बोलता हूँ यही friends की book to book differ करता है फिर से में बोलूँगा अगर कोई author जो है आपका अगर commutative लेता है तो left-right की बात नहीं करेगा सीधे इस definition पर आजाएगा और अगर कोई author जो है अगर आपका बात नहीं करता है की commutative है तो उस case में जरूर left-ideal और right-ideal define करके फिर two-sided पर जाएगा तो concept से confusion नहीं होना चाहिए friends left-right पर लीजिए और अगर मैं बोलता हूँ ring commutative हो जाता है तो यह दोनों एक ही हो जाते है वो बन के जाते है two-sided जो use करते ideals के लिए use करते तो आई जो है subset है किसका उस ring का आई जो है subset है उस ring का ना तो मैं बोलूँगा कि आई जो है एक ideal है उस ring R का अगर यह दो condition से डिस्वाई करता है friends पहला condition क्या है addition के respect में जो I plus होगा वो क्या हो जाना चाहिए subgroup form करना चाहिए कि इसका R plus का वो condition मैंने लिखा हुआ है देखिए I plus is a subgroup of R plus अब subgroup की बात करते हैं तो standard notation है friends या standard जो concept है कि अगर group T में बात बोलता हूँ तो अगर S subset है किसी भी group Z का तो S को में S जो S subgroup हो जाता है उस group का जो test था क्या था कोई भी दो element लेता हूँ A B S का न तो A B inverse किया जाता है S में belong कर जाता है यह condition था friends ठीक है अगर यह addition binary of pressure addition हो जाता है तो A B inverse किसे reduce हो जाता है A minus B से न तो exactly देखिए यह लिखा हुआ है I plus अगर subgroup होगा mathematically क्या लिखेंगे कोई भी दो element में A B ले रहा हूँ Second condition क्या है कि मैं बोलूँगा I left ideal है तो इसका मतलब यह हुआ कि कोई भी दो element लेना है मुझे एक element लेना है ideal का जो I का और एक element लेना है ring का R का तो ring के element को अगर मैं left से multiply करता हूँ I के element को तो ultimately वो जो product आएगा वो क्या हो जाएगा I में belong करना चाहिए समझेगा सो left ideal के लिए क्या है कि एक element में लिए I कोई भी element लेता हूँ I का और यहां के कोई भी element में लेता हूँ X का तो ring के element को इस I के element को left से multiply कर रहा हूँ देखिएगा X को मैं left से multiply कर रहा हूँ अगर ये i में आ जाता है तो ये तो condition से किस्वाइब करता है तो i को मैं क्या बोलूँगा friends ये left ideal है concept समझ में आए कि नहीं so condition जो मैं फिर समय रिकॉल करता हूँ एक subset मैंने लिया i ring r का मैं बोलूँगा i ideal है left ideal है किसका ring r का अगर i plus subgroup हो जाता है r plus का और ring का कोई भी element लोँगा उसको left से मैं multiply करूँगा i के किसी भी element से न तो again वो products होगा i में आ जाएगा concept हो जाया है उसी तरीके से right है right में कुछ नहीं ये condition सब में से होता है subgroup form करना चाहिए अब right ideal में क्या होगा इस x को जो ring का element है उसको i के element पे right से multiply करूँगा तो देखिए जो condition लिखा होगा यहाँ पे देखिए यह देखिए right से multiply करना इंके element को concept हो नहीं है friends अब two-sided क्या होता है कोई भी subset में लेता हूँ i का मैं भूलूँगा कि वो जो है two-sided ideal है कब अगर वो i's होता है दोनों left ideal भी हो जाए और right ideal भी हो जाए तो वही मैंने define किया है कि अगर subset i offering r which is both left and right ideal उसको उनक्या बहुते two-sided ideal तो left और right मतलब क्या होगा दोनों तरब से r के element को left से मुटिप्लाई करा हूँ r के element को right से मुटिप्लाई करा हूँ i के किसी element पे तो again जो वो product किसमें आ जाता है i में तो उसको उनक्या भी होते है two-sided ideal तो i hope friends यह concept संदा पाया आपको और मैंने देखे यहाँ पे note में करके बिल्कुल क्लियरली इखा हुआ है कि अगर rings जैसे ही commutative हो जाता है तो left ideal right ideal और two-sided ideal यह coincide कर जाते है simple साथ तब term हम उसका करते है केवल ideal concept clear वो friends so यह concept है ideals का अब आते हैं इसके examples की बात करें so सबसे पहले मैं trivial cases की बात करता हूँ trivial cases मतलब कोई भी अगर आप ring लेते हैं ठीक है प्लीज इसको आप pause करके note down कर लीजिए अगर आप लिखना चाहते हैं तो please इस video को pause कर लिए और लिख लिजिए so your friends आपने लिख लिए so यहाँ में आगर मैं ideas की बात करता हूँ so my trivial ideas मैं क्या पोना चाहता हूँ अगर कोई भी ring मैं R लेता हूँ तो singleton 0 जो होता है identity edition के respect में वो और जो होगा यह तो होगा यह होगा इसमें चुकि R plus को group form कर ला है और यह R यह हमेशा तो इसके सबसेट होंगे न इस ring के यह दो हमेशा आप देखेंगे singleton 0 और यह जो R जो है न हमेशा जो हुता है उस ring R का क्या करते है एक ideal form करते है ठीक्ये यह ideal form करते है और इंको हम क्या बोलते है trivial ideas इसको क्या बोलते है trivial ideas और इसका special नाम है 0 ideal और इसका क्या है unit ideal तो यह जो होता है यह नेम बहुत मैटर नहीं करता आप बस हमेशा याद रखिए कोई भी रिंग दिया हुआ है न तो उसके पास हमेशा दो आइडियास को होगे यह होगे एक तो सिंगल्टन जीरो और दूसरा जो आपका खुद हो रहेंगे अब आगे बढ़ेंगे अब लोग नॉन ट्रिवियल आइडियास की कॉंसेट डिसकस करने की कोशिस करते हैं ठीक है और इसके बाद फिर एक्जामपल्स की बात करते हैं और इससे रिलेटेट कुछ कॉंसेट की बात करेंगे नेक्स वीडियो में अब इसके आगे जो है इसके एक्जामपल्स की बात करेंगे नेक्स वीडियो में फिर से मैं बोलूँगा अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब लई किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करें और जैसे सब्सक्राइब करते हैं बेल आइकन आता है उसको आप क्लिक करें I hope मैं समझा पाया